मध्य प्रदेश की मशहूर चित्रकार भूरी बाई को इस बार पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया। झाबुआ जिले के पितौल गांव में जन्मी भूरी बाई भील आदिवासी समुदाय से हैं। उन्हें मध्य प्रदेश सरकार के सर्वोच्च राजकीय सम्मान सहित कई पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। जिस भारत भवन में उन्होंने मजदूरी की, वहीं मशहूर चित्रकार बनी भूरी बाई और उनसे बात की हमारे संवाददाता वासु चौरे ने।
ये गणतंत्र दिवस 26 जनवरी मध्य प्रदेश के लिए कई मायनों में बेहद खास है, क्योंकि मध्य प्रदेश को दो पद्मश्री अवार्ड मिले हैं और एक पद्म भूषण भी मिला है। अभी हम मौजूद हैं पद्मश्री भूरी बाई के घर। दीदी, एक बड़ा सम्मान आपको मिलने जा रहा है, किस तरीके से देखती हैं इस पूरे सफर को?
मैंने बहुत ही ऐसी कला को आगे बढ़ाया है कि शुरू शुरू में मुझे बहुत ही कठिन मतलब ऐसे आया कि मैं कैसे कर पाऊँगी, क्या करूँ, क्या लोगों को समझाऊँगी, कैसे समझाऊँगी। लेकिन मैंने अपना अंदर से अपना मन हारने नहीं दिया, मैंने हासिल कर लिया है। और जो उम्मीदें करके बैठी थी मैं, मुझे एक अवार्ड तो मिलेगा, जो बड़ा अवार्ड छोटे छोटे ऐसे मैंने अवार्ड ले लिए, लेकिन बड़ा अवार्ड का इंतज़ार था, वो भी मेरे उम्मीदें पूरी हो गई। मैं बहुत खुश हूँ आज।
अब आप चाहती हैं कि जो आपकी कला है ये हस्तांतरित हो अगली पीढ़ी को?
मैं अपने अभी नई पीढ़ी की लड़कियों को वही सिखाती हूँ। मैंने अपने हाथ के कलर, जो एक मिट्टी का तवा रहता है, वो तवे को खुरस के और मैंने काला कलर बना लिया। और ये जो पीली मिट्टी है, जो गेरू लाल मिट्टी जो हमारे में शादी होती है तो उसको बोलते हैं भराड़ी, तो भराड़ी की मिट्टी लाते हैं उसी से। और ये जो सेम बलर की पत्तियाँ हैं उसको इकट्ठी करके और सुखा के उसको पीस के वो ग्रीन कलर बना लिया।
Bhuribai हमारे साथ थी, झाबुआ जिले के छोटे से गांव से अपना सफर शुरू किया, भोपाल में भारत भवन में मजदूरी की, जो भारत भवन कला की राजधानी माना जाता है, और अब ये जो कला है वो दिल्ली तक पहुंच गई है और दिल्ली से पूरी दुनिया में अपना नाम रोशन करने जा रही है। जिन हाथों ने भारत भवन में मजदूरी की, उन्हीं हाथों ने भारत भवन को विश्व में पहचान दिलाई है और भूरी बाई को जो सम्मान मिल रहा है, निश्चित तौर पर पूरे आदिवासी समाज का, पूरे मध्य प्रदेश और पूरे देश का सम्मान है। कैमरामैन आशीष खरे के साथ बंसल न्यूज के लिए भोपाल से।